एच्पी का सबसे लाइटेस्ट गेमिंग लैपटाप हमारेपास आ चुका है जो कि है ओमेंड ट्रांसेंड 14 और यार यह सच में बहुत ज्यादा अमेजिंग लैपटाप लग देखो कितना लाइट वेट आपको पता भी नहीं चलेगा क्योंकि लैपटाप पर निकाल चुका हूँ अब देखो पीछे स्पेक्स की बात करें यहां पर यह आपका चार्जर मिल जाता है जो कि मैं पहले से ही सेट अप कर चुका हूँ और यह रहा हमारा लैपटाप कितना जादा प्रीमियम लग रहा है यह लैपटाप पहले बॉक्स को साइट करते हैं यही आपके कॉंटेंट्स मिलेंगे बागी को यह चार्जर है काफी लाइट वेट है जादा है नहीं 140 वाट का है फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट है लैपटाप कितना जादा प्रीमियम लग रहा है हमारे पास सेरेमिक वाइट में आ रहे है और यह सब देख पार हो कितना जादा स्लिम भी है अगर मैं वेट की बात हूँ तो 1.63 केजी का है यह सबसे बैसी दिखा तो मेरा वनप्लस ओपन है यह अल्मुस्ट उतना ही जाद जादा थिक है तो यार बहुत जादा स्लिम लैप्टॉप है बागी देखो स्लिम लैप्टॉप है तो ऐसा निया कि बिल्ट कॉलिटी में कहीं भी कॉम्प्रोमाइज है बहुत ही सॉलिड यह फील होता है मैं इसको प्राइमरी डिवाइस की तरह यूज का रहा हूँ काफी आपको टाइब चारिजिंग फुल है टूपन वन का और लेफ्ट साइड में जो है आपको 3.5 जाएक और थंडर वोल्ट मिल जाता है और राइट साइड में आपको 2 यह बहुत जाता है और यह थोड़ा सा जो है आपका वाबल करता है बट सिल जो हिंज क्वालिटी बहुत ज्यादा अमेजिंग है बिल्कुल फ्लाइट वन एटी नहीं जाता बट मेरे सबसे इतना काफी है और सबसे बेस्ट बात जैसी आप इसको ओपन करोगे ना यार उसके बाद जो डिस्पले है सच में यार वन ऑफ दा बेस्ट आपको 2.8 के का OLED पैनल मिलता है जो की 120 हर्ट रिफ्रेश रेट के साथ आता है और बेस्ट चीज क्या यह 48 से 120 के बीचे में वरियेवल रिफ्रेश रेट है और ब्राइटनेस की बात करो ना तो यह इसली आपका 500 अट सक टच कर जाता है और उसके अंदर ना आपको जो बाहर बहुत यह सफिशेंट रहेगा और इंडोर बहुत ज़्यादा ब्राइट है मां मेंशा सिर्फ एक या दो लेवल पर ही रखता था उसने में बहुत ज़्यादा ब्राइट यह लगता था बागी 100% DCI P3 है तो उसमें कोई देख करने होगा आप एइइटिंग फोटोशॉप सब कर सकते हो और सबसे बैसी आइमेक्स एन सुनाई दे जाए कोई भी मीटिंग रहेगा है सॉंग सबको सुनने होंगे बढ़ थोड़ा और बेटर हो सकता था अगर में आपको कीबोर्ट की बास बहुत ज़्यादा बड़ा है जेसर बहुत ही सपोर्ट करता है तो ओवराल दिखो आपको कीबोर्ट से कोई भी इशू लेकिन सबसे बड़े सवाल पर दे परफॉर्मेंस कैसा है अगर इतना थेन लाइट तो कोई परफॉर्मेंस में कॉम्परोमाइस तो नहीं तो नहीं तो यह लाप्टॉप आपके हर चीज में काफी अच्छे से वर्क करेगा और डेली उसे में इसके फैंस ना के बराबर कि तो उसमें कोई भी दिक्कत नहीं है अब गेमिंग पर आते हैं गेमिंग कैसा है और विक सबसे बड़ा बात तो यहां पर यहां पर आपको आर्ट जीवी का जो है 4060 आर्टेक्स मिल जाता है और उसने काफी अच्छा परफॉर्म करा मैंने इसके हिंदर था स्पाइडर मैं टेस्ट करा और हाइए सेटिंग पर में को 60 fps कंसिस्टेंट मिल रहे थे वेलरेंट भी मैंने ट्राइए कर रहा हूं उसकंदर आपको 250-300 fps देखने को मिलेगा और जीटे की बात करें तो हाइस सेटिंग पर 60 fps एजली मिल जाता है और सबसे बेस्ट पार्ट क्या था था अगर आप gaming के point of view से भी इसको देख रहे हो तो काफी अच्छा परफॉर्म करेगा हां यहां पर मैं कुछ apps की बात करूँ तो आपको HP के मिल जाते हैं और मेकफी मिल जाता है जो कि यार हटा देना सच में कढ़िया लगता है लेकिन MS Office है जो की बहुत ही अच्छी चीज है तो overall performance side में है जहां पर मैं थोड़ा skeptical था कि पता नहीं कैसा perform करेगा मैं सच में बहुत सर्प्राइज था overall इसके performance से आती है और थिन और lightweight है आपके सारे टास्क ही easily कर लेता है डेली टास्क हो Photoshop हो या फिर वीडियो एटिंग हो या गेमिंग हो हर चीज के लिए आइधिंक यह all-round laptop है किसी student को लेना हो या फिर professional को मेरे साब से या फिर gamer को बहुत ही अच्छा एक option देने वाला है फिर भी इस laptop क